अस्सलाम वालेकुम जी, इस स्पेसिफिक लेसन के अंदर हम देखेंगे कि dummy profile images कैसे प्लेस की जा सकती हैं। सो, यहाँ पे एक स्क्रीन क्रिएट करते हैं और इस स्क्रीन के ऊपर हम एक यूज़र की प्रोफाइल जनरेट करेंगे, ठीक है। सो, जल्दी से अपना कंटेंट प्लेस करते हैं। So there is going to be the profile image, ठीक है, और यहाँ पे उसका नाम आएगा, यूज़र नेम। इसको सेंटर अलाइन कर लेते हैं, इसके साइज़ को एडजस्ट कर लेते हैं, ठीक है। और इसके बाद आप इसका प्रोफेशन लिख सकते हैं, यूज़र प्रोफेशन, और इसका मज़ीद साइज़ आप एडजस्ट कर सकते हैं। इसके बाद कुछ इसकी डिटेल्स आ सकती हैं। For example you want to show the history of something, जैसा कि उसने कोई ट्रांजैक्शंस की हैं तो अपनी प्रोफाइल पर जाके मज़ीद ट्रांजैक्शंस को देख सकता है, ठीक है जी। तो यहाँ पे हम उसकी प्रोफाइल इमेज दिखाना चाहते हैं। तो अगर तो आप विजुअल डिज़ाइंस में काम कर रहे हैं तो प्रोफाइल इमेज के लिए we just have to use one of the plugin. और मैं इस सर्कल पे क्लिक करूँ जहाँ पे हम उसकी प्रोफाइल इमेज डिस्प्ले करेंगे, इस पर क्लिक करते हैं, प्लगइन्स में जाते हैं और यहाँ से जाके एक प्लगइन इंस्टॉल करते हैं, and that is going to be this person does not exist, ठीक है। तो प्लगइन इंस्टॉल करने के लिए तरीका बिल्कुल सेम है, प्लस पे क्लिक करें और उसके बाद यहाँ से सर्च करें दिस पर्सन। तो यहाँ पे आपके पास आया जी this plugin, this person does not exist. तो सिंपल मैंने इस शेप को सेलेक्ट किया और यहाँ से क्लिक किया this person does not exist. ये थोड़ा सा काम करेगा और he has placed a sample profile image on the object you have selected. तो बिल्कुल इसी तरह से आप अपने डिज़ाइन के अंदर dummy images को प्लेस कर सकते हैं, प्रोफाइल इमेजेस को, by using the plugin this person does not exist. So see you in the next lesson. Thank you so much.